Hello everyone, welcome back to our channel. आपको पेज शो हो रहा होगा National Institute of Electronic and Information Technology, shortcut में बोले तो NIELIT। और ये मैं अभी ऑफिशियल वेबसाइट का पेज शो करके आपको दिखा रहा हूँ, ओपन करके दिखा रहा हूँ। इसमें अपने आप लोगों को दिख रहा होगा, बहुत सारी चीज़ दिख रहा होगा। इसमें जो इम्पोर्टेंट नोटिस है या फिर इम्पोर्टेंट जो भी काम हो रहा है उसकी चीज़ें देख रखी है यहाँ पे उन्होंने। इसको कट कर लीजिए, ज़रूरत की चीज़ें हैं जो मैं बताने वाला हूँ यहाँ पे। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपका जो भी NIELIT के द्वारा एग्जामिनेशंस होते हैं उसके नोटिफिकेशन दे रखे हैं। जो admit card download होने वाले होते हैं, जिनका admit card रिलीज़ होने वाला होता है वो दे रखा है इन्होंने। प्रैक्टिकल का admit card दे रखा है, result notification, other notifications. Friends, इस पर NIELIT के द्वारा जो भी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, जैसे अभी सितंबर चल रहा है तो सितंबर का अगर आपको ट्रिपल सी का देना है, I T L का देना है, डिजिटल विलेज प्रोडक्ट प्रोजेक्ट का देना है, तो वो अलग अलग सारे एडमिट कार्ड्स यहाँ पे आपको शो हो रहे हैं, ठीक है। एक तो तरीका है कि आप जो ब्राउज फीचर है वो लॉगिन करके आप जा सकते हैं, यहाँ से लॉगिन करके आप जा सकते हैं। ये लॉगिन पेज आपको राइट साइड टॉप कॉर्नर में दिख रहा होगा, यहाँ से आप लॉगिन करके जा सकते हैं। या फिर दूसरा तरीका ये है कि अगर किसी एग्ज़ाम के लिए आपको अप्लाई करना है तो यहाँ पे अप्लाई कर अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपको अगर रिज़ल्ट देखना है, आपने पहले कोई एग्ज़ाम दिया है उसका रिज़ल्ट पेंडिंग है या फिर आने वाला है, तो आप यहाँ से रिज़ल्ट उसका चेक कर सकते हैं। तीसरी चीज़ जो मैं इसमें बताने वाला हूँ admit card का, admit card के लिंक से यहाँ से आप क्लिक करके जा सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें शो होंगी, ठीक है, अलग अलग चीज़ें शो होंगी। जैसे कि यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है, यहाँ पे मल्टीमीडिया एंड एनिमेशन का है, यहाँ पे अकाउंटिंग एंड पब्लिशिंग का है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है, क्लाउड कंप्यूटिंग का है, बिग डाटा एनालिटिक्स का है, हार्डवेयर टेक्नोलॉजी का है, आईटी लिटरेसी का है। तो जो जनरल कॉम्पिटिशन्स के बच्चे होते हैं वो बेसिकली ट्रिपल सी या फिर ए प्लस प्लस इस तरह के कोर्सेज करते हैं। ट्रिपल सी आपको सेकंड नंबर पे यहाँ पे शो भी हो रहा होगा, computer course sorry course on computer concepts. तो अगर आपने इसका भी फॉर्म भर रखा है तो इसका सितंबर वाला जो सेमेस्टर है, सितंबर वाला या कह सकते हैं जो कोर्स है, उसका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। इसका admit card भी इन्होंने जारी कर दिया है। तो इस लिंक पे सिंपली क्लिक करके, मैं इसका लिंक वैसे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको चूज़ करना है एग्ज़ामिनेशन ईयर। तो अभी क्या है, हमारा एग्ज़ामिनेशन 2023 का है। फिर सेकंड में एग्जामिनेशन नेम, तो एग्जामिनेशन नेम में सिंपली सितंबर वाला होने है तो 2023 सितंबर डाल देना है। जो आपने फॉर्म अप्लाई किया होगा उस टाइम जो आपको एप्लीकेशन नंबर मिला होगा, इन्होंने साइड में लिख के भी रखा है, application number printed on your application form, वो डालना है। फिर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। मैं एक रैंडम लेके दिखाता हूँ, मैंने जून ले लिया, सॉरी।
जून अगर किसी का निन्यानवे है, किसी का उन्नीस सौ अंठानवे है, तो वो इस तरीके से अपना डेट ऑफ बर्थ ले सकते हैं। कोई भी रैंडम में लेके दिखा रहा हूँ बस। इस तरीके से आप चूज़ कर सकते हैं। फिर आपका ये कैप्चा जो कोड शो हो रहा है, जैसे कि six zero zero double four three. उसके बाद आपको सिंपली व्यू पे क्लिक करना है। चूँकि मेरे पास कोई एप्लीकेशन नंबर है नहीं, मैंने अप्लाई करके रखा है नहीं, तो मैं यहाँ पे व्यू करूँगा तो एप्लीकेशन का एरर आ जाएगा। आप टेंशन मत लीजिएगा, यहाँ पे मैंने एप्लीकेशन नंबर नहीं डाला इसलिए यहाँ नहीं आ रहा है, नहीं शो हो रहा है। आप जैसे ही एप्लीकेशन नंबर डाल के व्यू कीजिएगा, आपका admit card शो हो जाएगा और उस पर जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए रहेंगे उसको आप सही तरीके से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही एग्ज़ाम देने को जाइएगा। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा कि इसी वेबसाइट पे आप चाहे तो यहाँ पे ट्रिपल सी का सिलेबस भी दे के रखा है। ट्रिपल सी का अगर सिलेबस आप देखना चाहें तो यहाँ पे पूरा डिटेल्ड सिलेबस दे के रखा है, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। और अगर चाहते हैं कि इस तरीके का सिलेबस, इसका जो सिलेबस है उस पर मैं डिटेल वीडियो बनाऊँ तो आप कमेंट करके बताइए, हम इस पर डिटेल्ड वीडियो बना देंगे। अभी तो लंबा वीडियो खिंच जाएगा इसलिए मैं इसमें नहीं बनाऊंगा। तो फ्रेंड्स, जो मैं बताने वाला बताने की कोशिश कर रहा था कि आप किस तरीके से अपना admit card download कर सकते हैं NIELIT की वेबसाइट से, और कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट जो सेक्टर्स हैं इसमें जो भी अलग अलग कोर्सेज़ करवाए जाते हैं उन सबके किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, सबका इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं आप, जिस भी कोर्स का होगा। अगर मैं दूसरा दिखाना चाहूँ, लीजिए मैं दूसरे का दिखा लेता हूँ, O Level का दिखा देता हूँ, ठीक है। तो O Level में अगर 2023 का हमने चूज़ किया, फिर जुलाई, अभी उसका जुलाई का ही चल रहा है, उसके आगे का नहीं चल रहा है, तो जुलाई तक का शो हो रहा है। सेम इसी तरीके से जो एप्लीकेशन, जो एप्लीकेंट होंगे, जो एप्लीकेशन उन्होंने फॉर्म फिलअप किया होगा, वही वाला एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर डालना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालना है और कैप्चा डालना है और फिर से व्यू पे क्लिक कर लेना है। अगर यहाँ भी देखिएगा तो इसका भी सिलेबस हो सकता है मेरे उसमें दे रखा होगा, इसका यहाँ पे सिलेबस नहीं दे के रखा है, इंस्ट्रक्शन दे के रखा है, सिलेबस इसमें नहीं दे रखा है, तो सिलेबस वहीं पीछे आपको मिल जाएगा कहीं पे। ओके फ्रेंड्स, thanks. इसी तरीके के वीडियोस के लिए बने रहे हमारे चैनल पे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरीके की कोई वीडियो आए तो आपको अपडेट मिल जाए। थैंक्स।